दोस्तों, आपको अपना मोबाइल रिचार्ज करना है, डीटीएच का रिचार्ज करना है, ब्रॉडबैंड का रिचार्ज करना है, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करना है, फास्टैग का रिचार्ज करना है, कोई भी रिचार्ज करना है तो दोस्तों आपको यहाँ पे अप टू हंड्रेड रुपीज़ का हर ट्रांजैक्शन पे Cashback मिलेगा। कैसे मिलेगा इस वीडियो में आप देखने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखिए कि हमने अपने जियो का पोस्टपेड बिल यहाँ पे टेन रुपीज़ का पे किया था, around nine point ninety nine rupees का, तो यहाँ पे हमें टेन रुपीज़ का Cashback मिल गया। और दोस्तों यहाँ पे जो हमने नाइन पॉइंट नाइन्टी नाइन रुपीज़ की यहाँ पे पेमेंट की, वो जो हमें पहले Cashback मिला था उसी से जो है हमने यहाँ पे पे किया, हमें यहाँ पे कोई भी पैसा नहीं देना पड़ा और यहाँ पे हमें टेन रुपीज़ का एक्स्ट्रा Cashback भी मिल गया। तो दोस्तों अगर आप भी कोई भी रिचार्ज करना चाहते हैं तो ऐसे में जो है आप भी इस तरीके का Cashback ले सकते हैं और यहाँ पे जो है आपको खुद से पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप यहाँ से ही बहुत सारा Cashback अर्न कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप अपना तो मोबाइल रिचार्ज कर ही सकते हैं एंड उसी के साथ आपको अपनी किसी फैमिली मेंबर का रिचार्ज करना है, मोबाइल रिचार्ज करना है, पोस्टपेड का बिल पे करना है, तो यहाँ पे जो है आपको हर ट्रांजैक्शन पे यहाँ पे अप टू हंड्रेड रुपीज़ का Cashback मिलेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूँ कि कौन सी ये एप्लीकेशन है, कैसे आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है, कैसे आपको Cashback मिलेगा। तो पूरा प्रोसेस जानने के लिए इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस एप्लीकेशन का नाम है groww. तो groww में जो है आप अपना demataccount create करके groww एप्लीकेशन में म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, स्टॉक्स बाय एंड सेल कर सकते हैं, एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं, ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है इसी के साथ अब आपको groww में एक और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो कि है पे का, जिससे कि आप किसी को भी यूपीआई पेमेंट ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको क्यूआर कोड स्कैनर का भी ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे जो है आपको बहुत सारी सर्विसेज मिल जाते हैं जिससे कि आप यहाँ पे रिचार्जेस, बिल पेमेंट्स कर सकते हैं और यहाँ पे जो है आपको Cashback मिलेगा। दोस्तों groww एक बहुत ही ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है जिसमें कि आप अपना demataccount create कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको अपना demataccount ही क्रिएट करना होगा एंड उसके बाद ही groww एप्लीकेशन से आप अपना कोई भी रिचार्ज, बिल पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है demataccount बनाना बहुत ही सिंपल है। इसके लिए आपके पास सिर्फ आपका पैन कार्ड होना चाहिए, Aadhaar Card होना चाहिए और Aadhaar Card के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड होना चाहिए और आपका एक बैंक अकाउंट होना चाहिए। एंड उसके बाद आप बहुत ही आसान तरीके से अपना demataccount create कर लेंगे, जो कि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों groww में आप बिल्कुल फ्री में अपना demataccount create कर सकते हैं। इसमें आपको कोई भी एनुअल चार्जेस भी नहीं देने होंगे, यहाँ पे आप फ्री में इसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले ये जानते हैं कि कैसे आपको groww में अपना demataccount create करना है।
दोस्तों सबसे पहले आपको groww एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है अपने मोबाइल में, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप प्ले स्टोर पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो groww एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है अपने मोबाइल में एंड उसके बाद आपको groww एप्लीकेशन को ओपन करना है। आपके सामने फर्स्ट पेज इस तरीके का आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे continue with Google and continue with other email का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे कंटिन्यू विद गूगल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल में जो भी जीमेल आईडीज़ होंगी वो आपके सामने आ जाएंगी। तो जिस भी जीमेल आईडी पे आप अपना demataccount create करना चाहते हैं उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। जो भी मोबाइल नंबर आपके Aadhaar Card से लिंक्ड है वही मोबाइल नंबर आप यहाँ पे एंटर कर दीजिए। एंड उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी एंटर करने के बाद आप वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना पैन नंबर एंटर करना है। पैन नंबर एंटर करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपको नीचे आपका नेम देखने को मिल जाएगा और नीचे आपको कंफर्म का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज पे आपसे जेंडर आपका पूछा जाएगा, तो आपका जो भी जेंडर है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। एंड उसके बाद आपको मैरिटल स्टेटस पूछा जाएगा, तो आप सिंगल हैं या फिर मैरिड है तो आप अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लीजिए। एंड उसके बाद आपको आपका ऑक्यूपेशन पूछा जाएगा। दोस्तों आप प्राइवेट सेक्टर सर्विस करते हैं, पब्लिक सेक्टर सर्विस करते हैं, गवर्नमेंट सर्विस करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, स्टूडेंट हैं, बिजनेस करते हैं, रिटायर्ड हैं। तो दोस्तों आपका जो भी ऑक्यूपेशन है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। हम यहाँ पे स्टूडेंट को सेलेक्ट कर लेते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा एनुअल इनकम का, कि सालाना आप कितना कमा लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे जितना भी सालाना कमाते हैं वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टमेंट प्रेफरेंस का। तो दोस्तों आपको ट्रेडिंग का कितना एक्सपीरियंस है, आप कितने सालों से ट्रेडिंग कर रहे हैं। तो अगर आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो आप नो एक्सपीरियंस को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अगर आपको एक्सपीरियंस है तो वन ईयर का है, टू ईयर का है, थ्री ईयर का है या फिर फाइव ईयर प्लस है, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। और नीचे आपको अब प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको details required to finish KYC का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले अपनी मदर्स का नेम एंटर कर देना है। एंड उसके बाद आपको अपने फादर्स का फुल नेम एंटर करना है। एंड नीचे आपको प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। दोस्तों यहाँ पे आपका बैंक जो है वो वेरीफाई किया जाएगा, जिसके लिए कि आपको दो ऑप्शंस यहाँ पे मिलेंगे, पेटीएम एंड गूगल पे का। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे गूगल पे को सेलेक्ट करते हैं तो आप यूपीआई के माध्यम से यहाँ पे अपना बैंक वेरीफाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप पेटीएम या फिर गूगल पे को यूज़ नहीं करते हैं तो ऐसे में आपको यहाँ पे बैंक ऐड करने का भी ऑप्शन मिल जाएगा। आप अपना बैंक अकाउंट भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपके बैंक अकाउंट के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड होना चाहिए। एंड दोस्तों उसके बाद आपको नीचे send one rupee to verify bank के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको वन रुपी की पेमेंट करनी है, जिससे कि आपका बैंक जो है वो वेरीफाई हो जाएगा। और ये वन रुपी जो है आपको ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर जो है आपके बैंक अकाउंट में आपको रिफंड हो जाएंगे।
दोस्तों नीचे आपको सेंड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और वन रुपी की आपको सक्सेसफुली पेमेंट कर देनी है। जैसे ही आप यहाँ पे वन रुपी की पेमेंट कर देंगे उसके बाद आपको यहाँ पे बैंक वेरिफिकेशन सक्सेसफुल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यानी कि आपका बैंक जो है वो वेरीफाई हो चुका है। एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा डिजी लॉकर का। दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे प्रोसीड फॉर केवाईसी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पे groww केवाईसी डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन मिलेगा। नीचे आपको कंसेंट दे देना है इस बॉक्स को टिक करके और ऑथेंटिकेट आधार के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। दोस्तों यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है और यहाँ पे जो कैप्चा कोड देखने को मिल रहा है ये सेम टू सेम इस बॉक्स में एंटर करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों आपके Aadhaar Card के साथ जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड है उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है और नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको डिजी लॉकर का सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन पूछा जाएगा। दोस्तों अगर आपको डिजी लॉकर का सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन नहीं पता है तो आप फॉरगेट सिक्योरिटी पिन के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना डिजी लॉकर का सिक्योरिटी पिन जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद वो सिक्योरिटी पिन आपको यहाँ पे एंटर करना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको नीचे अलो के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड कुछ सेकंड्स के लिए वेट करना है। यहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट जो है वो यहाँ पे वेरीफाई किए जाएंगे और यहाँ पे आपकी केवाईसी प्रोसेस सक्सेसफुली कंप्लीटेड हो जाएगा। और नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे दोस्तों नीचे आपको प्रोसीड फॉर केवाईसी के ऑप्शन पे क्लिक करना है और नेक्स्ट ऑप्शन आएगा टेक ए फोटो का, यानी कि आपको अपनी एक सेल्फी यहाँ पे क्लिक करनी है। उसके लिए नीचे आप कैमरा के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका कैमरा यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपनी एक सेल्फी क्लिक कर लेनी है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी सेल्फी आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप ट्राई अगेन भी कर सकते हैं और अगर सही है तो आप लुक्स गुड के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड नेक्स्ट ऑप्शन आएगा सिग्नेचर वेरिफिकेशन का। नीचे आपको प्रोसीड टू सिग्नेचर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने यहाँ पे एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपनी फिंगर से डिजिटल सिग्नेचर कर देने हैं, जो भी आपके सिग्नेचर हैं, एंड उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो सक्सेसफुली आपके सिग्नेचर भी यहाँ पे सबमिट हो जाएंगे और नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको ऐड नॉमिनी करने के लिए बोला जाएगा। अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, अगर नहीं करना चाहते हैं तो आप नो स्किप दिस के ऑप्शन पर क्लिक करके इसे स्किप भी कर सकते हैं, यानी कि आप बाद में भी नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप नॉमिनी ऐड अभी ही करना चाहते हैं तो आप येस प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और नॉमिनी की डिटेल्स यहाँ पे आपको एंटर करनी है। सबसे पहले नॉमिनी का नेम एंटर करना है एंड नॉमिनी के साथ आपका रिलेशन क्या है, फादर, मदर, सिस्टर, ब्रदर जो भी है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। एंड जो भी नॉमिनी आप यहाँ पे ऐड करेंगे, जिनकी भी डिटेल्स आप यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, तो दोस्तों उनकी डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे एंटर करनी है। एंड उसके बाद आपको उनका एक डॉक्यूमेंट प्रूफ के लिए भी यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। आप नीचे सेलेक्ट आईडी टाइप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे उनका Aadhaar number, passport number, PAN number, voter ID number, driving licence number कुछ भी एंटर कर सकते हैं। हम यहाँ पे पैन नंबर को सेलेक्ट कर लेंगे।
और नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको नॉमिनी का पैन नंबर एंटर करना है और कंफर्म आइडेंटिटी प्रूफ के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे उनका आइडेंटिटी प्रूफ जैसे ही कंफर्म हो जाएगा, उसके बाद दोस्तों आपको नीचे फिनिश नॉमिनी एडिशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा आधार ई साइन का, जो कि लास्ट स्टेप है। यहाँ पे दोस्तों आपको proceed to Aadhaar e sign के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड नेक्स्ट ऑप्शन आएगा टर्म्स एंड कंडीशंस का, आपको दोनों बॉक्स को टिक कर देना है और प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। प्रोसीड के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक कर देंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग फॉर्म देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपल नीचे साइन नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। साइन नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने नेक्स्ट पेज इस तरीके का ओपन होगा। आपको ऊपर बॉक्स को टिक कर देना है और नीचे आपको वर्चुअल आईडी या फिर आधार नंबर एंटर करना है। दोस्तों आपको अपना आधार नंबर यहाँ पे इस बॉक्स में एंटर करने के बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पे आप बॉक्स में एंटर करेंगे और वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो सक्सेसफुली आपका ओटीपी यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा और आपके डॉक्यूमेंट सक्सेसफुली साइन हो जाएंगे। और आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाएगा कॉन्ग्रेचुलेशन का, यानी कि आपका जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली यहाँ पे सबमिट हो चुका है, आपका अकाउंट जो है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे 48 टू 72 आवर्स का वेट करना है, उसके अंदर अंदर आपका अकाउंट क्रिएशन का आपको यहाँ पे सक्सेसफुली ईमेल आ जाता है।
दोस्तों इस तरीके से आप अपना demataccount create कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको groww में अपना एक फर्स्ट ट्रेड कंप्लीट करना होगा। फर्स्ट ट्रेड कंप्लीट करने के बाद जो है आप यहाँ पे उसे विड्रॉ भी कर सकते हैं, जिस भी अमाउंट से आप यहाँ पे फर्स्ट ट्रेड करेंगे। फर्स्ट ट्रेड कैसे करना है चलिए वो सीखते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपनी groww एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पे आपको लॉगिन कर लेना है। टॉप पे यहाँ पे आपको आपका प्रोफाइल एंड स्टॉक्स देखने को मिल जाएंगे दोस्तों, आपको अलग-अलग कंपनीज के। यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे तीन ऑप्शंस मिलते हैं, stocks, mutual funds and pay का। यहाँ पे दोस्तों अगर आप किसी भी कंपनी का स्टॉक बाय करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कंपनीज देखने को मिल जाएंगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं IDFC First Bank, Indian Railway Finance, Indian Overseas Bank. दोस्तों जो भी आप स्टॉक्स बाय करते हैं उसे आप सेम डे भी सेल कर सकते हैं, नेक्स्ट डे, वन वीक के बाद, वन मंथ के बाद, वन ईयर के बाद भी आप उसे सेल कर सकते हैं। दोस्तों जब जो है आपको प्रॉफिट होने लगता है तो तब जो है आप उसे सेल कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो है अगर आपको और भी कंपनीज के स्टॉक्स देखने हैं तो उसके लिए आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पे आपको प्रोडक्ट्स एंड टूल्स में यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा फ्यूचर एंड ऑप्शन का, इंट्राडे का, आईपीओ का, ऑल स्टॉक्स का। तो यहाँ पे आपको ऑल स्टॉक्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको कंपनीज देखने को मिल जाएंगी। जिस भी कंपनी के आप स्टॉक्स बाय करना चाहते हैं उस कंपनी को आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों सबसे पहले जो है आपको यहाँ पे सबसे पहले अपने groww अकाउंट में बैलेंस ऐड करना होगा। आप ऊपर प्रोफाइल के लोगो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऐड मनी का ऑप्शन मिलेगा, ऐड मनी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जितना भी अमाउंट ऐड करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि 250 का आपको यहाँ पे फर्स्ट ऐड करना है, तो आप यहाँ पे 300 रुपीज़ ऐड कर सकते हैं। एंड दोस्तों उसके बाद जो है आप इसे विड्रॉ भी करेंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे आपका बैंक अकाउंट देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आप यहाँ पे पेमेंट करेंगे, अपना बैलेंस ऐड करेंगे। आपकी यूपीआई आईडी यहाँ पे सेलेक्टेड रहेगी। तो सिंपल आपको नीचे ऐड मनी के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
और यहाँ पे हमें थ्री हंड्रेड रुपीज़ की पेमेंट सक्सेसफुली कर देनी है। दोस्तों पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा पेमेंट सक्सेसफुल और आपका बैलेंस यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। आपको नीचे डन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अब हम प्रोफाइल लोगो पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि थ्री हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे हमने ऐड कर दिए हैं। इसी तरीके से आपको भी अपनी मनी ऐड कर लेनी है। अब आपको यहाँ पे फर्स्ट ट्रेड करना है। तो दोस्तों हम यहाँ पे एक्सप्लोर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है हमें कंपनीज के स्टॉक्स देखने को मिल रहे हैं। तो हम यहाँ पे किसी भी एक कंपनी के स्टॉक्स को जो है यहाँ पे बाय करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इंडियन रेलवे फाइनेंस, यहाँ पे हम इस कंपनी का स्टॉक जो है वो बाय कर लेते हैं। दोस्तों आप किसी भी कंपनी को सेलेक्ट करेंगे तो आपको इस तरीके का पेज देखने को मिल जाएगा। नीचे आपको सेल एंड बाय का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे बाय करना है। बाय करने के लिए आप बाय के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे टॉप पे, यहाँ पे डिलीवरी एंड इंट्राडे का। एंड दोस्तों यहाँ पे जो है आप डिलीवरी को सेलेक्ट कर लीजिए। इस कंपनी का जो एक स्टॉक देखने को मिल रहा है वो यहाँ पे seventy two point forty rupees का एंड यहाँ पे जो प्राइस है वो थोड़ा कम बहुत होता रहता है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पे ये देखना है कि आपको कितने स्टॉक्स बाय करने हैं। यहाँ पे आपको क्वांटिटी में N S C and B S C देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एन एस सी को ही सेलेक्टेड रहने देना है एंड उसके बाद जो है आप जितने भी स्टॉक्स यहाँ पे बाय करना चाहते हैं वो आपको एंटर कर देना है। जैसे कि हम यहाँ पे फोर स्टॉक्स बाय करेंगे जो कि हमें यहाँ पे पे करना होगा two ninety one rupees. And यहाँ पे दोस्तों नीचे आपको प्राइस मार्केट का ऑप्शन मिलेगा। प्राइस मार्केट में जो है आपको यहाँ पे लिमिट का भी ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे लिमिट के ऑप्शन को अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है कि जो अभी प्राइस चल रहा है मार्केट का, जैसे कि अभी सेवेंटी टू पॉइंट फोर्टी रुपीज़ चल रहा है एक स्टॉक का प्राइस। और अगर आप चाहते हैं कि ये प्राइस जब कम होगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो है ये बाय हो जाए, तो ऐसे में जो है आप लिमिट लगा सकते हैं। जैसे कि सेवेंटी टू रुपीज़ आपने यहाँ पे सेट कर दिया, तो जैसे यहाँ पे सेवेंटी टू रुपीज़ का ये स्टॉक होगा तो तब जो है ये ऑटोमेटिकली बाय हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप मार्केट प्राइस को सेलेक्ट करते हैं तो जो भी अभी प्राइस चल रहा है उसी प्राइस पे जो है आपका स्टॉक्स बाय हो जाएगा। दोस्तों जैसा कि हम जो है मार्केट को ही सेलेक्ट करेंगे, आप अपने हिसाब से यहाँ पे लिमिट लगा सकते हैं। एंड उसके बाद जो है सिंपल आपको बाय के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। बाय के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो जैसे कि हमें यहाँ पे बताया गया है बाय ऑर्डर सक्सेसफुल, हमारा जो है सक्सेसफुली ऑर्डर हो चुका है। फोर स्टॉक्स हमने बाय कर लिए हैं डिलीवरी में। एंड आपको यहाँ पे ऑर्डर डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद डिटेल्स मिल जाएंगी। हम यहाँ पे डन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। डन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो है होल्डिंग्स में यहाँ पे हमें देखने को मिल चुका है। यहाँ पे जो हमारा करंट प्राइस है वो है two eighty nine point eighty rupees का। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अगर लॉस होता है तो आपको टोटल रिटर्न्स में यहाँ पे रेड कलर में देखने को मिलेगा, प्रॉफिट होता है तो आपको यहाँ पे ग्रीन कलर में देखने को मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे जो है जितना भी आपको प्रॉफिट लॉस है वो यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे अगर आप इसे सेल करना चाहते हैं सेम डे, वन डे के बाद, वन वीक के बाद, जितने भी टाइम के बाद आप इसे सेल करेंगे तो यहाँ पे जो है जब आपको प्रॉफिट हो जाता है तो आप सेल कर सकते हैं। तो हमें भी कुछ पॉइंट्स का ही यहाँ पे प्रॉफिट जैसे ही होगा तो हम यहाँ पे इसे सेल करेंगे। अभी हम कुछ टाइम के लिए यहाँ पे वेट कर लेते हैं।
दोस्तों अभी हमें ना लॉस हुआ है ना ही प्रॉफिट हुआ है, तो ऐसे में अभी अगर हम यहाँ पे इसे सेल करना चाहते हैं तो सिंपल हम यहाँ पे जो हमने जिस कंपनी का स्टॉक बाय किया है वो कंपनी का नेम हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है I R F C. तो सिंपल जो है हम यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे तो हमने यहाँ पे फोर स्टॉक्स बाय किए हुए हैं जो कि हमने यहाँ पे 72.45 रुपीज़ पे किए थे और अभी जो प्राइस इसका चल रहा है वो यहाँ पे 72.40 चल रहा है, 45 हो रहा है। तो ऐसे में जो है यहाँ पे काफ़ी कम लॉस प्रॉफिट चल रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एग्जांपल के लिए समझा रहा हूँ। तो यहाँ पे जो है अगर हम इसे सेल करना चाहते हैं तो सिंपल हम सेल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सेल के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको डिलीवरी को, को ही यहाँ पे सेलेक्टेड रहने देना है एंड उसके बाद आपको एन एस सी को सेलेक्टेड रहने देना है और जो आपके पास स्टॉक्स पड़े हुए हैं उसमें से आप कितने स्टॉक्स सेल करना चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हम फोर को ही सेल करना चाहते हैं एंड उसके बाद यहाँ पे आपको मार्केट का ऑप्शन मिलेगा, आप मार्केट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अभी यहाँ पे आप सेल करने पे भी लिमिट को लगा सकते हैं। तो जैसे कि हमने यहाँ पे 72.45 पे बाय किया था तो ऐसे में हम 72.45 पे ही सेल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है हम सिंपल 72.45 को यहाँ पे लिमिट लगा देंगे एंड उसके बाद हम सिंपल सेल के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो हमारा सेल ऑर्डर यहाँ पे प्लेस्ड हो चुका है। हम डन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सो हमने जो सेल किया है वो यहाँ पे प्लेस्ड हुआ है जितने प्राइस पे हमने लिमिट लगाई हुई थी। तो यहाँ पे ये सेल अभी नहीं हुआ है क्योंकि हमें यहाँ पे कैंसिल ऑल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो हमने लिमिट लगाई है 72.45 की उसे यहाँ पे अभी प्राइस ने क्रॉस नहीं किया है, तो इसलिए जो हमारा स्टॉक्स है वो यहाँ पे सेल नहीं हुआ है। तो हम सिंपल अगर मार्केट प्राइस पे इसे सेल करना चाहते हैं तो हम सिंपल इसे सेलेक्ट करेंगे, मॉडिफाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लिमिट की जगह मार्केट को सेलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद हम यहाँ पे मॉडिफाई सेल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड ये सक्सेसफुली यहाँ मॉडिफाई ऑर्डर रिक्वेस्ट यहाँ पे सक्सेसफुली लग जाएगी एंड हम यहाँ पे डन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारे जो स्टॉक्स है वो सक्सेसफुली जैसे ही सेल होगा तो आपको यहाँ पे ऊपर देखने को मिल जाएगा सेल फोर स्टॉक्स और यहाँ पे जो हमारा स्टॉक सेल हुआ है वो 72.35 पे हुआ है और हमने बाय किया था 72.45 पे। तो दोस्तों हमने कुछ लॉस लिया है, लेकिन मैंने आपको यहाँ पे ये दिखाना था कि किस तरीके से जो है हम किसी भी कंपनी के स्टॉक्स को बाय एंड सेल किस तरीके से कर सकते हैं। कंप्लीट प्रोसेस आपको इस वीडियो में दिखाया है, तो आप इस वीडियो को ज़रूर से एक लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों जैसे कि अब हम यहाँ पे अपना बैलेंस चेक करते हैं तो हम प्रोफाइल लोगो पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो बैलेंस है वो यहाँ पे two ninety eight point forty four rupees का है, जो कि हमने यहाँ पे थ्री हंड्रेड रुपीज़ ऐड किए थे। दोस्तों फर्स्ट ट्रेड कंप्लीट करने के बाद अगर आप इस बैलेंस को विड्रॉ करना चाहते हैं, सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे विड्रॉ का ऑप्शन मिल जाता है। आप सिंपल विड्रॉ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि आपका जो बैलेंस है वो जीरो है अभी अवेलेबल विड्रॉ करने के लिए, लेकिन आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा कि जो आपका बैलेंस है वो अभी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है विड्रॉ के लिए, उसके लिए आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डिटेल में बताया गया है कि अभी आपने फर्स्ट ट्रेड कंप्लीट किया है तो अब आपको यहाँ पे वन डे का वेट करना है। आप जो है कल 10 बजे के बाद कभी भी अपना बैलेंस जो है विड्रॉ कर सकते हैं अपने बैंक अकाउंट में। दोस्तों यहाँ पे आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जितना भी बैलेंस आप विड्रॉ करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। एंड यहाँ पे जो भी आप ट्रेड करेंगे वो दोस्तों आपको Monday to Saturday nine A M से थ्री पी एम के बीच में ही ट्रेड करना है, क्योंकि उसी टाइम पे मार्केट जो है वो लाइव रहती है।
दोस्तों इस तरीके से आपको अपना फर्स्ट एड कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद जो है ये जो अमाउंट, जिस अमाउंट से आप फर्स्ट एड करेंगे, इस अमाउंट को आप अपने बैंक अकाउंट में डायरेक्ट विड्रॉ भी कर सकते हैं जैसे ही आपका फर्स्ट एड कंप्लीट हो जाएगा। एंड अगर आप groww app में ही उसे रहने देना चाहते हैं तो उसमें रहने दे सकते हैं, क्योंकि उसी से जो है आप अपना मोबाइल रिचार्ज बिल पेमेंट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है जो भी आप रिचार्ज करेंगे उसी में से जो है आपका बैलेंस कट हो जाएगा एंड यहाँ पे आपको उस पर Cashback भी मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका है, फर्स्ट एड कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको कैसे Cashback मिलेगा हर ट्रांजेक्शन पे, तो उसके लिए दोस्तों groww app के होम पेज पे यहाँ पे एक नीचे ऑप्शन मिलेगा पे का, तो आप पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको ऑप्शन मिल जाता है क्यूआर कोड स्कैनर का। यहाँ पे आप किसी के मोबाइल नंबर पे भी पेमेंट कर सकते हैं एंड यहाँ पे आपका बैलेंस भी आप चेक कर सकते हैं, जो भी बैंक अकाउंट आपने groww से लिंक किया होगा। एंड यहाँ पे आपकी एक यूपीआई आईडी भी क्रिएट हो जाती है। इस यूपीआई आईडी पे जो है आप किसी से भी पैसे ट्रांसफर करवा सकते हैं अपने groww अकाउंट में। एंड दोस्तों नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा बिल्स एंड रिचार्जेस का। यहाँ पे आपको जो जो भी सर्विस बताई गई हैं जिनके की आप बिल पेमेंट कर सकते हैं, रिचार्ज कर सकते हैं, तो उस पर आपको अप टू हंड्रेड रुपीज़ का Cashback मिल जाएगा। तो दोस्तों जैसे कि हम यहाँ पे अपना जियो का पोस्टपेड बिल पे करना चाहते हैं तो सिंपल हम उसे सेलेक्ट करेंगे तो हमें यहाँ पे नाइन पॉइंट नाइन्टी नाइन रुपीज़ का बिल पे करना है और उसकी आप बिल डेट, ड्यू डेट भी देख सकते हैं। एंड दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा up to hundred rupees cashback. अब आपको सिंपल यहाँ पे पे करना है अपना बिल पे करने के लिए पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे हमें एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा यूज Cashback बैलेंस। जो भी आपका Cashback बैलेंस होगा तो दोस्तों यहाँ पे जो है आप उसे अगर टिक कर देंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहले हमें यहाँ पे नाइन पॉइंट नाइन्टी नाइन रुपीज़ की पेमेंट करनी थी, अब हमें यहाँ पे ज़ीरो रुपीज़ की पेमेंट करनी है। हम सिंपल पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो नाइन पॉइंट नाइन्टी नाइन रुपीज़ का बिल है वो यहाँ पे पे हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो है हमें खुद से कोई भी पैसा पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है और जैसे ही हमें यहाँ पे बिल पे कर देंगे उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा क्लेम Cashback नाउ। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको कुछ सेकंड्स के लिए यहाँ पे वेट करना है और यहाँ पे आपका Cashback जो है वो कैलकुलेट किया जाएगा और यहाँ पे आपको बता दिया जाएगा कि आपको इतना Cashback मिला है। दोस्तों अभी हमने यहाँ पे नाइन पॉइंट नाइन नाइन यानी कि टेन रुपीज़ की पेमेंट की और यहाँ पे टेन रुपीज़ का भी हमें Cashback मिल चुका है, जो कि हमारे Cashback बैलेंस में यहाँ पे ऐड भी हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है groww में आप अपना रिचार्ज करके बिल पेमेंट करके यहाँ पे Cashback ले सकते हैं। इससे जो है आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा, आपकी काफ़ी ज़्यादा पैसे बचेंगे। तो दोस्तों groww app का ये फीचर आपको कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे groww app में आज ही आप अपना demataccount create कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। एंड उसी के साथ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को Subscribe करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आगे भी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।